हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो आज ये जो है एक pharmacist exam का question paper है जो हुआ है 22 दिसंबर को 2021 का, ठीक है। question paper है केरला का, ये pharmacist का question paper है और ये question paper जो है प्रोवाइड कराया है रोहिणी ने, रोहिणी फ्रॉम केरला, जिन्होंने इस question paper प्रोवाइड कराया है। तो मैं स्पेशल थैंक्स करना चाहूँगी रोहिणी को इस question paper के लिए। अभी हम अपनी इस वीडियो में क्या करेंगे, इस question paper को सोल्व करेंगे। ओके, तो इसके जो आंसर्स हैं मैं आपको इसकी आंसर की के अकॉर्डिंग सारे आंसर्स बता दूंगी। तो इसमें 52 नंबर क्वेश्चन से जो है 52 से 100 तक है फार्मा, फार्मेसी के क्वेश्चंस है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। और देखिए ये, ये जो MCQs हैं, question papers हम अपने चैनल पे सोल्व करते हैं, तो आपके सभी फार्मा एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। फार्मा का आपका कोई भी एग्ज़ाम है, जी पैट, नाइपर, ड्रग इंस्पेक्टर और स्टेट pharmacist एग्ज़ाम्स होते हैं, जैसे महाराष्ट्र का है, केरला का है, यूपी का है, हरियाणा का है, किसी भी स्टेट का आपका pharmacist का एग्ज़ाम है, तो ये MCQs आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर आप किसी भी फार्मा एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चैनल पे नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोज़ होते हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें। देखिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है the guidelines for inclusion और non inclusion of drugs in the hospital formulary are framed by pharmacy and therapeutic committee, staff committee, medical audit committee या इन्फेक्शन कंट्रोल कमिटी। आंसर हो जाएगा आपका कौन सा, ऑप्शन ए हो जाएगा pharmacy and therapeutic committee. Okay, जो पीटीसी है pharmacy and therapeutic committee. Next question है computer based system of the US National Library of Medicine NLM that allows rapid access to store biomedical information. Option है बायोसिस, मेडलर, मेडिफोर या नॉनलिन। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा मेडलर। नेक्स्ट है New England Journal of Medicine is which type of drug information resource, primary source, secondary source, tertiary source या फॉर्मुलरी। तो कौन सा सोर्स हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा प्राइमरी सोर्स है। नेक्स्ट है thermolabile powders are sterilised by, sterilization से क्वेश्चन है, तो थर्मोलेबाइल पाउडर्स के स्टरलाइजेशन के लिए क्या यूज करेंगे, देखिए dry heat, autoclaving, ethylene oxide gas या यूवी रेडिएशन। थर्मोलेबाइल पाउडर्स के लिए गैस या स्टरलाइजेशन आप पढ़ते हैं तो ऑप्शन सी हो जाएगा आपका इथाइलिन ऑक्साइड गैस हो जाएगा। ओके, तो स्टरलाइजेशन का मैंने वीडियो बना बनाया हुआ है स्टरलाइजेशन के MCQs का, 5000 MCQs की सीरीज जो चलाई है उसमें स्टरलाइजेशन के MCQs देखना, ठीक है। स्टरलाइजेशन के जो MCQs हैं उसी वीडियो में से ही आ जाएंगे।
तो आप एक उसको चेक करना। ओके, नेक्स्ट है following statement of unit dose system are correct. देखिए ऑप्शन है patient receives improved service round the clock and charged for only administered dose. Next option है allow nurse more time for direct patient care. Next option है medication errors are decrease. Next option है eliminates waste of drug and pilferages. तो आंसर देखिए अब इसके आप, आपको आंसर करने हैं, इसमें आप ऑप्शन ये ए बी सी डी इस टाइप से दिए हुए हैं कि ओनली वन थ्री एंड फोर, अ, मतलब कि कौन सा इसमें से सही है, वन थ्री एंड फोर है या फिर वन टू एंड थ्री है, अ, थ्री एंड फोर या ऑल। देखिए सारे ही इसमें सही लिखे हुए हैं तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है all of the following statement about parenteral products are true except. देखिए ऑप्शन है, देखिए इसमें क्या दिया हुआ है, drug product is easier to remove from vials than ampoules, ampoules are intended for multiple use. तो अम्पाउल्स जो मल्टीपल यूज के लिए नहीं होते तो सिंगल यूज के लिए होते हैं ना। नेक्स्ट है large volume parenterals are infusion solutions. तो इसके ऑप्शन इस टाइप से दिए हुए हैं कि only one and two, only two and three, only one and three, all of the above. ठीक है, तो इनके आंसर की में इसका आंसर ऑप्शन सी दिया हुआ है कि ओनली वन एंड थ्री। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को आप लोग देख लेना। नेक्स्ट है in A B C analysis of inventory control A class items are about dash of the total items in number and nearly dash of the annual consumption value of items. ठीक है, तो ए बी सी जो इन्वेंट्री कंट्रोल में जो आप ए बी सी एनालिसिस पढ़ते हैं उसमें ए क्लास आइटम्स होते हैं, बी, बी आइटम्स होते हैं, सी आइटम्स होते हैं। तो ए आइटम्स जो होते हैं वो टेन परसेंट आपकी बुक्स में क्या लिखा हुआ है, टेन परसेंट होते हैं ना। तो अब ऑप्शंस देखिए आप लोग, तो आपको ऑप्शंस में तो ऑप्शन ए ही सही इसमें आ रहा है क्योंकि थर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट या सेवेंटी परसेंट तो होते नहीं, तो ऑप्शन ए कर देंगे आप fifteen percent of the annual fifteen percent of the total items in number and eighty percent of the annual consumption value of item. तो ऑप्शन जो है इसका ए आंसर हो जाएगा। ओके, तो ये जो, अ, Dsbm के MCQs हैं, तो Dsbm का भी वीडियो अपलोडेड है, आप लोग उसको भी देख लेना। नेक्स्ट है टेराटोजेनिक ड्रग एक्सेप्ट। तो टेराटोजेनिक ड्रग है, इनमें से कौन कौन सी है एक को छोड़ के देखिए स्टिलबेस्टिरोल है टेराटोजेनिक, वॉरफेरिन भी टेराटोजेनिक होता है, हाइपोप्लाजिया ऑफ नोज हो जाता है ना। फेनिटोइन के तो आपको पता ही है फिटल हाइडेंटोइन सिंड्रोम को सिंड्रोम कोज करता है। बचा क्या डाइसाइक्लोमीन जो टेराटोजेनिक नहीं होता, तो ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है international drug monitoring centre is at, तो ये कहाँ पर है इंटरनेशनल ड्रग मॉनिटरिंग सेंटर? देखिए Uppsala Sweden, Geneva Switzerland, Washington DC USA या मैक्सिको सिटी मैक्सिको। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा उपसाला स्वीडन। नेक्स्ट है which of the following organism can cause peptic ulcer disease. तो कौन सा ऑर्गेनिज्म है पेप्टिक अल्सर डिजीज कोज करता है? स्टेफाइलोकोकस, ई कोलाई जो एस्चेरिचिया कोलाई होता है, हेलिकोबैक्टोलर, हेलिकोबैक्टर पाइलोरी या जियार्डिया लम्ब्लिया। ठीक है, तो जो पेप्टिक अल्सर डिजीज कोज करेगा ऑप्शन सी हो जाएगा हेलिकोबैक्टर पाइलोरी। नेक्स्ट है term coronary artery disease is used to designate all of the following conditions except angina pectoris, sudden cardiac death, congestive heart failure या मायोकार्डियल इन्फार्क्शन। तो ऑप्शन सी हो जाएगा congestive heart failure. Okay, next है normal safety range of potassium in adult blood is 1.5 to 2 milli equivalent per litre, 3.5 to 5 milli equivalent per litre, 6.8 milli equivalent per litre या 0.5 to 1.3 milli equivalent per litre. तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बी हो जाएगा 3.5 to 5 milli equivalent per litre. Next है Burton's line is a clinical sign found in patient with chronic poisoning of. Option देखिए मरकरी, बिस्मथ, लेड या आर्सेनिक। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका लेड हो जाएगा। ओके, ऑप्शन जो है बी राइट हो जाएगा, लेड आंसर हो जाएगा इसका। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है metabolic acidosis can be combated by toluene, amphotericin, spironolactone या ट्रिस एमिनोमिथेन। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन इसका डी हो जाएगा, ट्रिस अमीनोमिथेन हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है warfarin metronidazole drug interaction is due to alteration in motility, alteration in metabolism, displacement from protein binding site या अल्ट्रेशन इन एक्सक्रीशन। देखिए वॉरफेरिन और मेट्रोनिडाजोल का ड्रग इंटरेक्शन जो होता है वो होता है अल्ट्रेशन इन मेटाबॉलिज्म, ऑप्शन जो है बी राइट हो जाएगा। ठीक है, जो मेट्रोनिडाजोल है ये क्या करता है, वॉरफेरिन के मेटाबॉलिज्म को कम करा देता है। ओके, तो कुछ कुछ ड्रग्स हैं जैसे दी हुई है आपकी क्लोरमफेनिकोल, इरिथ्रोमाइसिन, सेलिकोक्सिब, सिमेटिडीन, ठीक है, जिसमें आपकी ये मेट्रोनिडाजोल भी आती है। ये सब ड्रग क्या करती है, वॉरफेरिन के मेटाबॉलिज्म को इनिबिट कर देती हैं। तो इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा ऑल्ट्रेशन इन मेटाबॉलिज्म। नेक्स्ट है bioavailability may be determined by using. Option देखिए plasma drug concentration versus time profile, urinary drug excretion studies, measurement of an acute pharmacological effect या क्लिनिकल स्टडीज और इन विट्रो स्टडीज। तो बायोअवेलेबिलिटी में भी डिटरमाइंड बाय, तो किससे बायोअवेलेबिलिटी को डिटरमाइन कर सकते हैं, तो इसका आंसर देखिए ऑप्शंस दिए हुए हैं आपको कि only one and two, only one and three, one two three and four या ओनली वन थ्री एंड फोर। तो ऑप्शन सी हो जाएगा, मतलब चारों ही मेथड यूज कर सकते हैं, one two three and four. Next है following statement concerning drug addiction are correct except an, देखिए एन ओवर पावरिंग डिजायर और compulsion to continue taking the drug और to obtain it by any mean.
ओके, नेक्स्ट है tendency to decrease the dose. तो ड्रग ये, इसमें एडिक्शन आएगा, एडिक्शन लिखा हुआ है इन्होंने, तो इसमें डिक्रीज द डोज तो होगा ही नहीं ना, डिक्रीज थोड़ा ना होगी डोज ड्रग की। नेक्स्ट साइकिक या physical dependence on the effect of drug. अब ऑप्शंस दिए हुए हैं only one and two, only two and three, only one and three या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका आंसर दिया हुआ ऑप्शन सी दिया हुआ है ओनली वन एंड थ्री, मतलब कि ओनली जो वन है और थ्री है, मतलब कि following statement concerning drug addiction are correct except. तो देख लेना इसका आंसर ऑप्शन सी दिया हुआ है। नेक्स्ट है which of the following statement is not true for dry heat method of sterilization. तो ड्राई हीट स्टरलाइजेशन होता है जिसमें हॉट एयर ओवन यूज करते हैं ना, तो उसके बारे में स्टेटमेंट्स दी हुई है। ओके, तो नॉट ट्रू कौन सा सही नहीं है वो आपको बताना है। देखिए usually sterilization is done by heating at a temperature of 160 degree Celsius for two hour, बिल्कुल सही है, इसमें 160 degree Celsius for two hour temperature होता है, बिल्कुल सही है। Destruction of micro organism is affected by oxidation of essential cell constant, बिल्कुल सही बात है। This method is not suitable for powders and oily materials, तो पाउडर्स और ऑयली मटेरियल्स के लिए तो यूज़ करते हैं, इसको नोट लिख दिया तो यही स्टेटमेंट गलत है। बाकी this method is not suitable for surgical dressing, तो बिल्कुल सही है, सर्जिकल ड्रेसिंग्स के लिए तो ऑटोक्लेव होते हैं, ठीक है, सर्जिकल ड्रेसिंग ऑटोक्लेव यूज़ करते हैं, तो ये dry heat sterilization surgical dressings के लिए यूज़ नहीं करते, ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है enteric coating is given to tablets in order to, देखिए protect the medicament from atmospheric effect, ensure highest concentration of drug in the intestine, बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट है सेपरेटेड केमिकल और फिजिकल इनकम्पैटिबल इंग्रेडिएंट या prolong the duration of action of medicament, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। एंटेरिक कोटिंग का मैं हमेशा कहती हूँ आपको क्वेश्चन आता ही आता है, बहुत बार रिपीट होता है। ओके, नेक्स्ट है if a capsule is numbered as triple zero which means, तो ट्रिपल जीरो तो आपको पता ही है लार्जेस्ट साइज होता है कैप्सूल का, स्मॉलेस्ट कौन सा होता है, अब मुझे कमेंट करके जल्दी से लिख दीजिए कमेंट में। ऑप्शन देखिए it is the smallest size capsule with capacity of hundred M G, बिल्कुल गलत है, स्मॉलेस्ट साइज का कैप्सूल तो नहीं है, तो लार्जेस्ट साइज का कैप्सूल है, इसकी कैपेसिटी हंड्रेड एम जी भी नहीं है, कैपेसिटी कितनी है जल्दी से मेरे को कमेंट करके बताने वाले हैं मेरे बच्चे। Next it is for the inclusion of ophthalmic ointments only, shape of capsule is oval या it is the largest size and for veterinary purpose only, तो ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा, लार्जेस्ट साइज होता है ये। नेक्स्ट है which one of the following is a correct statement regarding soft gelatin capsules, तो सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल्स के लिए कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है? देखिए सॉफ्ट जेलेटिन शेल्स में contain methyl and propyl paraben and as preservative, बिल्कुल सही बात है, मिथाइल पैराबेन और प्रोपाइल पैराबेन होता है एज ए प्रिजर्वेटिव यूज करते हैं, तो आपको तो करेक्ट ही बताना था। Next not suitable for use suppositories, not suitable for ophthalmic ointments या manufacturing and filling of medicaments are done in separate operations, तो आपका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है For the evaluation of tablet, a test used to measure the amount of time required for the drug substance in tablet to go into solution under specified condition is known as dissolution test, disintegration test, friability test या weight variation test. तो ऑप्शन ए हो जाएगा dissolution test. Next, unequal distribution of color on a tablet with light and dark area standing out in a uniform surface is known as lamination, capping, mottling या पिकिंग। तो इसलिए क्या इसे क्या बोलते हैं, मोटलिंग बोलते हैं। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा आपका। ओके, मोटलिंग आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है mechanism of killing micro organism by gas sterilization is. देखिए coagulation of proteins, alkylation of proteins, oxidation of essential cell constituents and nuclear destruction. तो जो गैसियस स्टरलाइजेशन में जो मैकेनिज्म होता है वो अल्काइलेशन होता है। ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है रोल ऑफ ग्लिसरीन और ग्लिसरीन और sorbitol in the manufacturing of capsule shell as preservative, flavouring agent, opacifying agent या प्लास्टिसाइजर। तो ये जो होते हैं प्लास्टिसाइजर्स होते हैं, जो ग्लिसरीन है, सोर्बिटोल है, प्रोपाइलिन ग्लाइकोल होता है। ऑप्शन डी हो जाएगा प्लास्टिसाइजर। देखिए जो आपके फार्मास्यूटिक्स के क्वेश्चन है, जो मैंने 5000 की MCQ की सीरीज चलाई है, उसमें आपको 1000 जो है फार्मास्यूटिक्स के क्वेश्चन करा दी है मैंने। ओके, तो फार्मास्यूटिक्स के क्वेश्चन उसी अभी आप इस question paper के क्वेश्चन देखना, मोस्टली क्वेश्चंस आपको उस वीडियो में से ही मिल जाएंगे। जो बच्चे, अ, रेगुलर फॉलो कर रहे हैं उन्हें तो पता है कितने क्वेश्चंस हैं जो उसमें से आए हैं। नेक्स्ट है sterilization by heating with a bactericide. Options can be used safely for intrathecal injections, not suitable for intravenous injections when single dose exceed 15 ml, is performed before the preparations is transferred into the final container, not suitable for eye drops. Okay, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, not suitable for intravenous injections when single dose exceed 15 ml। Okay, next है during the formulation of tablet purpose of adding magnesium stearate as, तो ऑप्शन है lubricant, binding agent, adsorbing agent, disintegrating agent. Magnesium stearate जो होता है ऑप्शन ए हो जाएगा lubricant, as a lubricant use करेंगे। Next Lugol solution is weak iodine solution, aqueous iodine solution, povidone iodine, iodine tincture. तो लुगोल सॉल्यूशन होता है, ये एक्वस आयोडीन सॉल्यूशन होता है। ओके, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। और आयोडीन टिंचर जो होता है वो वीक सॉल्यूशन ऑफ आयोडीन को आयोडीन टिंचर बोलते हैं। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है which one of the following is a common ingredient in eye drops as dewaxing agent, potassium permanganate, boric acid, hydrogen peroxide या जिंक परऑक्साइड। तो ऑप्शन सी हो जाएगा हाइड्रोजन परऑक्साइड। नेक्स्ट है penicillamine is an antidote used in the poisoning of iron, cyanide, mercury या कॉपर एंड लेड। तो ऑप्शन डी हो जाएगा कॉपर एंड लेड हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट 82 है a an oxidative antimicrobial agent is yellow mercuric oxide, povidone iodine, sodium hypochlorite या सल्फर डाइऑक्साइड। तो ऑप्शन सी हो जाएगा सोडियम हाइपोक्लोराइट। नेक्स्ट है which of the following is an incorrect statement regarding ammonium chloride. देखिए it is an irritating expectorant and used as an ingredient in cough mixture.
Given to aid easy elimination in lead poisoning. In the liver it is metabolized into urea, it is used as an systemic alkalinizer. तो इसका 83 का ऑप्शन डी दिया हुआ है, it is used as a systemic alkalinizer. Next question है आपका, which one of the following is used for treatment of schistosomiasis, जो काला आजार है, and administer intravenously. Antimony potassium tartrate, potassium iodide, ammonium carbonate या स्ट्रोंटियम क्लोराइड। तो ऑप्शन ए हो जाएगा एंटीमनी पोटाशियम टार्ट्रेट को यूज करेंगे किसके लिए, सिस्टोसोमियासिस के लिए। नेक्स्ट है sulphur compound which is a common ingredient in shampoos and lotions for the treatment of dandruff and seborrhoeic dermatitis. तो एंटी डैंड्रफ पूछा आपसे, selenium sulphide, sodium bisulphite, sodium metabisulphite या स्ट्रोंटियम सल्फाइड। तो ऑप्शन ए हो जाएगा सिलीनियम सल्फाइड होता है ये। ओके, क्वेश्चन देखिए next, green vitriol is ferrous sulphate, ferrous fumarate, ferrous sulphate, magnesium sulphate, zinc sulphate. तो ग्रीन विट्रियोल होता है फेरस सल्फेट होता है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है prolonged use of silver preparations may lead to a condition known as euphoria, gangrene, hydrargyrum या एरगाइरिया। तो ऑप्शन डी हो जाएगा आर्गारिया। नेक्स्ट है an organic mercury compound which is commonly used as antiseptic antifungal agent is mersalyl acid, mercaptomerin, thiomersal या क्लोर क्लोरमीरोड्रिन। तो ऑप्शन सी हो जाएगा थायोमर्सल होता है। नेक्स्ट है viscosity builders use in ophthalmic formulations, carboxymethyl cellulose, isopropyl palmitate, peanut oil या क्लोरोब्यूटेनॉल। तो ऑप्शन ए हो जाएगा कार्बोक्सी मिथाइल सेलुलोज होता है। नेक्स्ट है thickening of a shampoo may be carried by addition of ethylene diamine tetraacetic acid, lanolin, carboxyvinyl polymer या हाइड्रोक्सी बेंजोएट एस्टर। ठीक है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा carboxy vinyl polymer. Next eye ointment base should melt at near to body temperature, room temperature, both A and B, none of the none of these. तो आंसर हो जाएगा option A near to body temperature. Next for preparation of emulsions using fixed oil, the ratio of oil, water और गम का रेशो पूछा है फिक्स्ड ऑयल के लिए, तो फोर टू वन होता है फिक्स्ड ऑयल के लिए। तो ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन ए में दिया हुआ है four ratio two ratio one. Next है suspensions are biphasic liquid dosage form of medicament in which finely divided solid particles ranging from. ठीक है, पार्टिकल साइज आपसे सस्पेंशंस का पूछा है, ऑप्शंस देख लीजिए, तो मैंने आपको बता रखा है ऑप्शन बी में पॉइंट फाइव से फाइव माइक्रोन होता है सस्पेंशंस का particle size. Next example for semi synthetic thickening agent in suspension, polysorbate, tragacanth, Carbowax या माइक्रोक्रिस्टलाइन सेलुलोज। तो ऑप्शन डी हो जाएगा माइक्रोक्रिस्टलाइन सेलुलोज।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है which among the ingredient is use for the preparation of concentrated haemodialysis fluid BPC, calcium oxalate, tartaric acid, sodium acetate या कैल्शियम क्लोराइड। तो ऑप्शन बी हो जाएगा सोडियम एसीटेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है example of liquid antiperspirant, zinc stearate, spermaceti, talc या एल्यूमिनियम क्लोरोहाइड्रेट। तो ऑप्शन डी हो जाएगा aluminium chlorohydrate. Next hair remover is otherwise called epilation, electrolysis, depilatories या ऑल। तो ऑप्शन सी हो जाएगा डेपिलेटरीज बोलते हैं हेयर रिमूवर को। ओके, नेक्स्ट है rubber closure is washed with hot solution of 0.3% of sodium pyrophosphate in water. ठीक है, तो सोडियम पायरोफॉस्फेट है सभी ऑप्शन में, बस इसकी परसेंटेज देखनी है कितनी है। ठीक है, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा 0.5% of sodium pyrophosphate in water. Next vasaka contain percent weight per weight of vasicine calculated on dried basis. तो कितना परसेंट है वैसिसिन वसका में, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा 0.6% weight per weight of vasicine. Okay, next tulsi comes under category anti malarial, immunomodulator, diuretic या एंटी ट्यूमर। तो तुलसी जो है ये होता है ऑप्शन बी हो जाएगा इम्यूनोमॉड्यूलेटर होता है। ओके, तुलसी का सोर्स होता है ओसिमम सैंक्टम होता है। और तुलसी की फैमिली क्या होती है, ये आपके लिए क्वेश्चन है, तुलसी की फैमिली आपको कमेंट करके बतानी है। ओके, तो तुलसी की फैमिली जो है आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस टाइप के जो फार्मासिस्ट के क्वेश्चन पेपर्स होते हैं मैं अपने चैनल पे आप लोगों को सोल्व कराती रहती हूँ। तो देखिए, आप किसी भी pharmacist exam के लिए या फिर फार्मा के कोई भी एग्जाम के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो चैनल आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चैनल पे नए हैं, तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। Okay, thank you.